हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट सभी छात्रों के लिए होने वाली है। ऐसे सभी कैंडिडेट जिनको कॉलेज अभी तक अलॉट नहीं हुआ है, या ऐसे सभी कैंडिडेट जिनको कॉलेज अलॉट हो गया था सेकंड राउंड में और उन्होंने अपनी सीट को रिजाइन कर दिया था, मतलब छोड़ दिया था, तो अगर आपने अभी तक सेकंड राउंड या फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट सभी छात्रों के लिए है। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि आज है 10 मार्च और आज से आपका ऑल इंडिया कोटा का मोपअप राउंड की रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसका जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है और कब से कब तक इसके रजिस्ट्रेशन होंगे, चॉइस फिलिंग कब से कब तक होगी, तो आप स्क्रीन पर भी देख पाओगे। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि आज है मोपअप राउंड का 10 मार्च से आज इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं और जो रजिस्ट्रेशन है वो 14 मार्च तक इसके कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कराए जाएंगे। तो ऐसे सभी कैंडिडेट जिन्होंने राउंड वन या राउंड टू में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था तो वो अभी रजिस्ट्रेशन कर दें 14 मार्च तक, ठीक है। ऐसे सभी कैंडिडेट जिनको राउंड टू में अगर कोई सीट मिली हो और उन्होंने सीट को छोड़ दिया हो, तब भी वो ऐसी कंडीशन में न्यू रजिस्ट्रेशन करके और न्यू फ्रेश अपना पेमेंट करके वो यहाँ पर चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो 14 मार्च तक आपकी रजिस्ट्रेशन होंगे mop up round all India quota का, राइट। उसके बाद चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग कब से कब तक होगी, तो 11 मार्च मतलब कल से लेकर के 14 मार्च रात 12 बजे तक इसकी चॉइस लॉकिंग होगी, मतलब इसका 14 मार्च तक ही मतलब इसका चॉइस फिलिंग कराया जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूं इसका जो वेरिफिकेशन होता है यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट के द्वारा, वो आपका 15 और 16 मार्च को इसका वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स का कराया जाएगा। और उसके बाद processing of seat allotment, allotment का जो प्रोसेसिंग होगा सीट अलॉटमेंट का, वो आपका 17 और 18 मार्च को दो दिन कराया जाएगा। रिजल्ट आपका जो है मतलब कौन से छात्र को मोपअप राउंड में कौन सी सीट अलॉट की गई है वो 19 मार्च को की जाएगी। रिपोर्टिंग आपको जो करनी है मोपअप राउंड की 20 मार्च से लेकर के 27 मार्च के बीच आपको इसकी रिपोर्टिंग करनी होगी, राइट। देखिएगा, मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि इसकी कुछ फैक्ट और कंडीशन, जैसा कि आपने थंबनेल पर भी देखा, मैंने बोला कि भाई स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कट ऑफ थोड़ा लो जा सकता है, ठीक है। इसके लिए कुछ रीजंस यहाँ पर हैं जो मैं आपको बता देता हूँ क्यों कट ऑफ रीजन कम जा सकता है। हालांकि ऑल इंडिया कोटा के चार राउंड कंडक्ट कराए जाएंगे, स्ट्रे वैकेंसी राउंड भी इसके बाद कंडक्ट कराया जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ऐसे सभी कैंडिडेट अगर उन्होंने रजिस्ट्रेशन कर रहे हो और रजिस्ट्रेशन कर रहे हो या उनको राउंड वन राउंड टू में कोई सीट ना मिली हो और सेकंड मोपअप राउंड में वो चॉइस फिलिंग कर रहे हो, ठीक है, मतलब कोई भी कैंडिडेट सही, चाहे पुराना हो चाहे नया, अगर वो मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर रहा है तो ऐसे सभी कैंडिडेट्स को मैं बता दूं कि आपको जो चॉइस फिलिंग करनी है वो एक ज़्यादा से ज़्यादा अपनी चॉइस फिलिंग को यहाँ पर करिएगा। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मोपअप राउंड के बाद जब स्ट्रे वैकेंसी राउंड होगा तो वहाँ पर आपकी कोई भी चॉइस फिलिंग नहीं कराई जाएगी, ठीक है। मतलब जब आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड को कंडक्ट करवाओगे, मान लो आपको कोई सीट नहीं मिलता है मोपअप राउंड में, तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आपको कोई भी चॉइस फिलिंग और न्यू रजिस्ट्रेशन का मौका नहीं मिलेगा।
यहाँ पर ऐसे सभी कैंडिडेट जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो वो मोपअप राउंड में ही रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर दें अपना, क्योंकि फ्रेंड्स स्ट्रे वैकेंसी राउंड में ना कोई रजिस्ट्रेशन होगा और ना ही कोई चॉइस फिलिंग कराई जाएगी, ठीक है। तो आपको जो चॉइस फिलिंग करनी है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है मोपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड दोनों के लिए, ठीक है। अगर आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करोगे तब भी आपको मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। ऐसे सभी कैंडिडेट मैं आपको बता दूं, अगर आप मोपअप स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करोगे, मोपअप राउंड में भी आपने पार्टिसिपेट किया है और मोपअप राउंड में आपको कोई भी सीट अलॉट यहाँ पर नहीं होती है, तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आपने जो चॉइस फिलिंग की थी मोपअप राउंड में, उसी चॉइस फिलिंग को लेकर के स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आपकी जो है वहां पर अलॉटमेंट किया जाएगा। मतलब आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कोई फ्रेश चॉइस फिलिंग नहीं कर पाओगे, ना रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आप जब चॉइस फिलिंग करें तो एक सही वे में और ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस फिलिंग करने की कोशिश करें, जिससे अगर आपको मोपअप राउंड में नहीं मिल पाता है तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आपको मिल जाए। इसलिए फैक्ट है कि आपका स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कट ऑफ जो है कम होने के चांसेस रहेंगे बहुत ज़्यादा। इसलिए जब आप चॉइस फिलिंग करें तो अभी 14 मार्च तक इसकी चॉइस फिलिंग कर दें, और चॉइस फिलिंग जब करें तो सही वे में सही डायरेक्शन में चॉइस फिलिंग करें और ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज को वहाँ पर प्रेफर करें, जिससे अगर आपको मोपअप राउंड में नहीं मिल पाए तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में वहाँ पर आपको सीट अलॉट हो जाए। बाकी कोई इन्फॉर्मेशन अगर आती है तो मैं एमसीसी की वेबसाइट पर आपको जो अपडेट होगा तो मैं आपको जरूर वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें नीट की सभी इन्फॉर्मेशन के लिए। और मैं आपको बता दूं, अगर आपको अभी तक सीट नहीं मिली है तो प्लीज मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि आप नीट 2022 की प्रिपरेशन में लग जाइएगा। अगर ऐसे सभी कैंडिडेट जो 2022 और 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हो, मैं उन सभी छात्रों के लिए बताना चाहूंगा कि मैं भी आप Unacademy पर एजुकेटर हूं, ठीक है। Unacademy पर एक मेगा कॉम्बैट कराया जाएगा 13 मार्च को, जिसमें आपको हालांकि 4 से 5 मंथ बचे हुए नीट 2022 के एग्जाम के लिए TCH10 कोड डाल करके इस मेगा कॉम्बैट में आप लोग इनरोल करिएगा, बिल्कुल फ्री है, ठीक है। सिलेबस भी आप देख पा रहे हो स्क्रीन पर, इसमें आपको subscription भी मिल सकता है बिल्कुल फ्री में नीट की पढ़ाई के लिए। आपको ढेर सारे लैपटॉप, मोबाइल्स, बहुत सारे आपको रिवॉर्ड्स भी इसमें जीतने का मौका मिलेगा। और Unacademy पर जो बच्चा पढ़ना चाहता है 30 मार्च से पहले पहले subscription ले ले, क्योंकि 30 मार्च के बाद से आपके Unacademy पर subscription के प्राइस बढ़ाए जा रहे हैं। तो आप लोग TCH10 कोड डालिएगा और फटाफट से subscription ले लीजिएगा। Subscription का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और मैंने व्हाट्सअप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फटाफट से मेरे व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लें अगर आप एडिशनल डिस्काउंट पाना चाहते हैं। Subscription लेने के लिए आपको मेरा कोड TCH10 डालना होगा, ध्यान रखना, तभी आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल पाएगा। मेरे व्हाट्सएप पर एक बार कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा।